आओ हमारे साथ चलो, हम युवा है, बात करेंगे ना कि भूसा लाद करेंगे।
नमस्कार दोस्तों, ये जो भी आपने प्रोटेस्ट देखा ये CAA के अगेंस्ट में, यानी कि Citizenship Amendment Act के अगेंस्ट में है। साल 2019 की बात करें तो सीएबी यानी कि Citizenship अमेंडमेंट बिल को पेश कर दिया गया और इसे अप्रूव कर दिया, तब कि ये हिंसात्मक आपको देखने को मिल रहा है। आसाम, गुवाहाटी से लेके समस्त जो स्टेट्स है वहां पे ये प्रोटेस्ट देखने को मिला। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Citizenship Amendment Act किसके लिए डिस्क्रिमिनेटरी और किसके लिए फायदेमंद है। चलिए समझते हैं। तो इंडिया में सिटीजनशिप जो है इसके मेजर क्वेश्चन जो है Citizenship Amendment Act में किया गया है। ये पहली बार नहीं जिसे अमेंड किया गया, इससे पहले 9 बार और अमेंड किया गया है। ये एक्ट क्या कहता है इसे समझने से पहले हम थोड़ा सा पीछे चलते हैं। इंडिया के जो अमेंडमेंट एक्ट है इसके जो इश्यूज हैं दो जगह पे डिस्कस किया गया है, एक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया और एक Citizenship Act 1955 में। कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि 1950 में कौन-कौन सिटीजनशिप बन सकते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन का प्रोविजन जो है वो दादा परदादा के समय में ये यूजफुल था, लेकिन अब की बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशन 1950 के बाद कौन कैसे एक्वायर करेंगे, किसको सिटीजनशिप मिलेगा इंडिया में और आगे आने वाले समय में कैसे सिटीजनशिप को आप हासिल कर सकते हैं। तो ये जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो फंडा है वो Citizenship of India Act 1955 में मेंशन है। अब देखते हैं ये जो बिल है इसका क्या पर्पस है। तो सिटीजनशिप एक्वायर करने के लिए एक्ट है, ये बिल उसे चेंज करना चाहता है। कैसे? इलीगल इमिग्रेंट्स के डिफिनीशन को चेंज करके। ऐसा कि अगर इलीगल रूप से इंडिया कोई आता है विदाउट, uh, वैलिड डॉक्यूमेंट्स, यानी कि विदाउट पासपोर्ट और वीज़ा, या फिर, uh, फ्रॉड डॉक्यूमेंट्स को लेकर के आता है और टाइम से ज़्यादा यहाँ पे रह जाता है इंडिया में, तो उसको देश से निकाला जाएगा। लेकिन अब यह बिल एक्ट की डेफिनेशन को चेंज करता है और कहता है कि 31 दिसंबर 2014 से पहले जो लोग जैसे भी आए हों, अगर वो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश से आए हों और ये छः कम्युनिटीज़ को बिलोंग करते हैं तो वो इलीगल इमिग्रेंट्स नहीं कहलाएंगे। अब चलते हैं वापस की एक्ट कहता है कि अगर आप इन तीन देशों में से हैं तो इसे एक्वायर करने के पांच तरीके हैं। पहला है नॉर्मलाइजेशन, यानी कि इसमें एक प्रोसेस है कि डेट ऑफ एप्लीकेशन के बाद अगर आपको इंडिया में रहना है तो उससे पहले आपको क्या है 14 साल, उसमें से 11 साल आपको इंडिया में बिताने होंगे। और भी सारे क्वालिफिकेशन है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है। अब साल 2019 की बात करें तो इसे कहा गया है कि 31 दिसंबर 2014 तक अगर आप आए हो तो 11 साल की वेटिंग पीरियड के जगह आप 6 साल में सिटीजनशिप एक्वायर कर सकते हो। और इस एक्ट की मेजर क्रिटिसिज्म ये है कि इसमें मुस्लिम को क्यों एक्सक्लूड किया गया है। तो गवर्नमेंट का कहना ये है कि जो तीन कंट्रीज हैं वो इस्लामिक रिपब्लिक है और मुस्लिम मेजोरिटी नेशन है, लेकिन जो पहले आए हैं यानी कि 31 दिसंबर 2014 से पहले जो आए हैं वो एक्वायर अभी भी कर सकते हैं।
हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, ईसाई और स्मृति बहन कह रही है पारसी, हाजी बहन पारसी भी है, पारसी समेत सभी माइनॉरिटी को यहाँ पर नागरिकता देने का रास्ता प्रशस्त हो रहा है।
तो अब ये तारीख है 11 मार्च साल 2024, जब CAA पूरे देश में लागू कर दिया गया गृह मंत्री अमित शाह द्वारा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। लेकिन असम जैसे काफ़ी स्टेट्स हैं अभी भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं और अपोजिशन वाले भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं। कुछ लोगों का कहना यह है कि अभी इलेक्शंस आ रहे हैं इसलिए CAA लागू किया गया। आपका क्या राय है कमेंट करके जरूर बताइए। ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो का लाइक करें, अपने दोस्त के साथ भी शेयर करें। हमारे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके लिए ऐसे वीडियो हम लाते रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।